emstv की खबर का हुआ असर, अधूरे तालाब को पूर्ण कराने का कार्य हुआ प्रारंभ। निलंबित हुए अधिकारियों को बहाल करने की चल रही कवायद, सेवा समाप्त का आदेश के बदले कर दिया गया बहाल। और भूमि पूजन के दो साल बाद भी नहीं बना धोबी तालाब। नमस्कार, बालाघाट लाइव के इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आकाश। बालाघाट जिले के उत्तर लामता परिक्षेत्र सामान्य उत्तर वन मंडल बालाघाट के लोटमारा आमानाला में वन विभाग के द्वारा लाखों की लागत से बना तालाब भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया, जिसका पिछले दिनों emstv ने खबर को प्रमुखता से दिखाया था, जिसमें उच्च अधिकारियों को जांच कर लापरवाही वन कर्मियों के ऊपर विधिवत रूप से कार्रवाई करना था, लेकिन कार्रवाई न करते हुए अधूरे कार्य को पूर्ण कर अपने अधिकारियों को जांच से उच्च स्तरीय अधिकारियों के द्वारा बचा लिया गया, लेकिन अधूरे पड़े तालाब का निर्माण कार्य शुरू करवा दिया गया है। बालाघाट और मंडला जिले में उजागर हुए अमानक पशु आहार तुल्य चावल घोटाले के मामले में प्रारंभिक जांच के बाद आर्थिक अपराध प्रकोष्ठ भोपाल द्वारा विभिन्न धाराओं के अंतर्गत मंडला और बालाघाट जिले के नागरिक आपूर्ति निगम के अधिकारियों और मिलिंग से संबंधित व्यक्तियों के विरुद्ध अपराध कायम कर विवेचना शुरू की है। वहीं दूसरी तरफ मंडला और बालाघाट जिले के जिला प्रबंधकों को निलंबित करने, गुणवत्ता निरीक्षकों और नियंत्रकों की सेवाएं समाप्त करने के आदेश जारी किए गए थे, लेकिन निगम के आला अफसरों की संलिप्तता के चलते निलंबित किए गए जिला प्रबंधकों को आरोप पत्र निलंबित किए जाने के संबंध में आरोप पत्र जारी किए जाने के पूर्व ही उन्हें पद पर पुनः नियुक्त बहाल किए जाने की जानकारी प्राप्त हुई है। बालाघाट के मोती तालाब का विकास कार्य पूर्ण नहीं हो पाया है। दूसरी ओर धोबीघाट का काम भी भूमि पूजन में सिमट कर रह गया है। भूमि पूजन के दो साल बाद भी धोबीघाट का विकास नहीं हो पाया है। नगर में स्थित मोती तालाब दिनों दिन प्रदूषित हो रहा है। तालाब में न केवल दीनदयालपुरम कॉलोनी की गंदगी समा रही है, बल्कि मोती तालाब को दूषित होने से बचाने के लिए पास ही धोबीघाट के विकास की योजना तो बना ली गई, लेकिन इस पर अमल नहीं किया गया। अब आलम यह है कि सात साल बीतने के बाद भी आज धोबीघाट का विकास नहीं हुआ है। वर्तमान में जिला प्रशासन के द्वारा मिलर्स पर दबाव बनाकर मिलर्स को रजिस्ट्रेशन करवाकर मिलिंग प्रारंभ करने के लिए कहा जा रहा है और मिलिंग न करने पर उनके खिलाफ मामला दर्ज करने की बात कही जा रही है। यह बात रविवार को मध्य प्रदेश चावल उद्योग महासंघ के कार्यवाहक अध्यक्ष आशीष अग्रवाल ने पत्रकार वार्ता में कही। पत्रकार वार्ता में अग्रवाल ने यह भी कहा कि प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान से मुलाकात की गई थी, जिसमें शासन के द्वारा उपार्जित धान की टेस्ट मिलिंग करवाने की बात कही गई थी, लेकिन जिला प्रशासन के द्वारा हठ धर्मिता दिखाते हुए मिलरों पर दबाव बनाकर उनका रजिस्ट्रेशन करवाकर मिलिंग प्रारंभ करने के लिए कहा जा रहा है।
लोक निर्माण विभाग के उपयंत्री वाई पी सनोडिया के भ्रष्टाचार की बलि चढ़ गए गरीब मजदूर। गौरतलब है कि कटेधरा से तिरोड़ी खवासा मार्ग की सीमेंट रोड का कार्य जो 2018 में पूर्ण हुआ था और जिसकी तीन साल की ज़िम्मेदारी ठेकेदार की है, जो रायसिंह एंड कंपनी है, परंतु सड़क किनारे की पटरी कई जगह से दब चुकी है। यह कार्य लोक निर्माण विभाग के स्थायी श्रमिकों से कराया जा रहा है। विभाग के उपयंत्री सनोडिया, जिनका गृह निवास सिवनी है, वहीं से फोन के द्वारा मजदूरों को निर्देश देकर ठेकेदार द्वारा करवाए जाने का कार्य कराया जा रहा है। ये उपयंत्री सप्ताह में एक दिन कटंगी आते हैं, मजदूरों को जबरदस्ती ठेकेदार के काम में भिजवाते हैं, जबकि वहां की कई सड़क क्षतिग्रस्त है।
आप बीस किलोमीटर से आते हैं हम लोग।
हाँ ये बीस किलोमीटर है सर मैं पंद्रह सोलह किलोमीटर में आप दस बारह किलोमीटर से आ रहे हाँ और आठ बजे नहीं तो इनका फ़ोन आ जाता है फ़ोन आया मेरे को फ़ोन करके बताओ ऐसा बोलता है और मतलब नहीं आया कोई तो आगे को रहते तो आगे पीछे आते हैं सर तो कहता है नहीं आया उसके एबसेंट लगा दो।
समय पे पहुँचेंगे क्या सर? समय पे पहुँच पाएँगे नहीं। तो ये बोलता हमारा अधिकारी बोलता है तुम समय पे पहुंचो। अपसेंट मारो बोल रहा है वो। अपसेंट लगाओ वहीं से फ़ोन करके पूछते रहता है वो।
हर महीने में साहब हमारी एबसेंट लगवाता है।
अच्छा अच्छा। तो ये ठेकेदारी के काम भी आप लोग से करवाए जा
हम हाँ हाँ
हाँ
रहे हैं?
सर ये ठेकेदारी का
हमसे करवा रहा है वो
सभी
काम हम लोगों से
ठेकेदारी
काम आप।
करवा रहा है।
का भी काम।
जी सर।
नए जीवन की शुरुआत करें हेलमेट पहनकर। इसके लिए सामाजिक कार्यकर्ता हितेश अजीत ने रंजेगांव गांधी चौक निवासी कैलाश कुथे के रिसेप्शन पार्टी में ना तो पैसे दिए और ना ही कोई फिजूल खर्ची वाला गिफ्ट, इसके बदले नवदंपति को हेलमेट देकर एक नई मिसाल पेश की है। हितेश अजीत ने बताया कि रिसेप्शन पार्टी के दौरान मित्रों और रिश्तेदारों की तरह से नव दंपत्ति को उपहार दिए जाने की परंपरा वर्षों से चली आ रही है। इस परंपरा में अक्सर लोग नगद राशि लिफाफे में डालकर देते हैं या फिर यथासंभव उपहार सामग्री भेंट करते हैं, लेकिन ऐसा ना करते हुए मेरे द्वारा नव दंपत्ति को यातायात सुरक्षा का संदेश देते हुए हेलमेट प्रदान किया गया।
जो मुझे गिफ्ट दिया गया बहुत ही अच्छा मेरे घर परिवार दोस्त भाई ने जो गिफ्ट दिया है मुझे उससे बेटर मुझे यही गिफ्ट अच्छा लगा। जिला वासियों से यही निवेदन है कि हेलमेट जो अवश्य पहने और जब भी मैं कहीं फंक्शन वंक्शन में जाऊँ जब मैं हेलमेट अवश्य दूँ क्या और लोगों से गुजारिश करूँ कि जब भी बाइक घर, घर से बाइक से निकले हेलमेट अवश्य पहने।
उकबा वन परिक्षेत्र में वन परिक्षेत्र अधिकारी पी आर मदनकर के बाद से किसी भी रेंजर की पदस्थापना नहीं की गई। डिप्टी रेंजर सिद्धार्थ कामले को यहां का पदभार सौंपा गया है, जो रेंजर का प्रभार संभाल रहे हैं, मगर ज्यादातर अपने मुख्यालय पर नहीं रहते। यही कारण है कि वन्य प्राणी और वनों की सुरक्षा ताक पर है। यहाँ एक तरफ हर्रा बेचने के लिए हर्रा के पेड़ों को लगातार काटा जा रहा है, इनकी सुरक्षा पर ध्यान नहीं दिया जा रहा। हर्रा के पेड़ों का नाम निशान मिट जाएगा। इसी तरह वन्य प्राणी भी सुरक्षित नहीं है। आए दिन सांभर चीतल कुत्तों का शिकार हो रहे हैं। माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल द्वारा संचालित राष्ट्रीय प्रतिभा खोज चयन परीक्षा 2020-21 का आयोजन जिला मुख्यालय के सात परीक्षा केंद्रों में 13 दिसंबर को किया गया, जिसमें जिले से 2042 परीक्षार्थी दर्ज थे। परीक्षा दो पाली में सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक और दोपहर डेढ़ बजे से साढ़े तीन बजे तक आयोजित हुई। सभी परीक्षा केंद्रों में कोरोना संक्रमण को देखते हुए परीक्षार्थियों के बैठने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया गया।
ये माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल द्वारा आयोजित है।
एनटीएससी परीक्षा दो पालियों में आयोजित है। प्रथम पाली 10 बजे से 12 बजे तक और द्वितीय पाली डेढ़ बजे से साढ़े तीन बजे तक संपन्न होना है।
कितने बच्चे शामिल हुए मैडम?
इस परीक्षा में 400 बच्चे शामिल हुए, जिसमें से 400 बच्चे दर्ज हैं, जिसमें से अंठ्या प्रथम पाली में अंठानवे बच्चे एबसेंट रहे।
जी। तीन सौ दो।
हाँ, इस प्रकार 302 परीक्षा में सम्मिलित हुए हैं।